Hello guys and welcome back to another video, आज की इस वीडियो में हम डिजाइन करेंगे एक food brand के लिए post है, तो सबसे पहले तो हमें यहाँ पर 4 ratio 5 लिग लेना है, यहाँ पर Instagram post पर click करना है, हमारा canvas हमें मिल चुका है, अब सबसे पहले तो इसमें आपको एक background लगाना है, तो background का color select कर लेते हैं, यहाँ पर element में search करना है glow, तो यह वाला glow हम अक्षर use करते हैं, देना है और इसकी transparency को आज थोड़ा कम करके देखते हैं, अब हमें यहाँ पर एक texture add करना है, तो अब element में search करना है wavy pattern, ग्राफिक में जाना है, और यह वाला pattern हमें अच्छा लग रहा है, तो यह वाला use करेंगे, इसको बड़ा कर लेते हैं, पूरे canvas में आना चाहिए, अब इसकी transparency को हम थोड़ा सा कम कर देंगे, अब next हमें search करना है samosa, तो यह हमारी image है, इसका background remove कर लेना है, and अब इसके पीछे एक shadow add करनी है, तो shadow search कर लेते है, shadow, graphic में जाएंगे, circle shadow हम चूज करेंगे, इसका size छोटा करके इसको alt one press करेंगे, and samosa के पीछे ले जाएंगे, अब हमें यहाँ पर लिखना है sauce, और graphic में जाना है, यह हमारी sources आ रहा चुकी है, तो इन में से कोई सी भी आप use कर सकते हैं, मैं यह वाली use कर रहा हूं, and इसके नीचे भी shadow add कर देंगे, next हमें यहाँ पर search करना है coriander, और य लिखेंगे tomato, photos में जाएंगे, इसका size हम थोड़ा सा छोटा करेंगे, and यहाँ पर इसको edit में जाके इसको भी blur कर देंगे, आप अपने हिसाब से इसको blur कर सकते, next हमें एक और samosa लेना है, तो इसी samosa के लिए को ctrl c ctrl v करेंगे, and इसको rotate करके, अब edit में जाके इसको भी blur कर देंगे, good, अब यहाँ पर लिखना है food logo, ग्राफिक में जाके हमें यह logo लगा देना है, यह हमारी company का logo हो सकता है, या कुछ भी आप इसको add कर सकते हैं, यहाँ पर, अब लिखना है facebook and facebook और instagram दोनों के logo यहाँ मिल चुके इनको, छोटा कर लेना है, facebook के logo को थोड़ा और यहाँ लगा देंगे, आप चाहें तो twitter का logo भी यूज कर सकते हैं, तो twitter सर्च किया मैंने, और यह twitter का logo आगा है, इसको white कर लेते हैं, next is हमें यहाँ पर text लिखना है, तो text लिखते हैं, एक heading add करेंगे, इसको लिखेंगे mega promo, enter दबा के हमने यह ही मिल लग दिया है, अब इसक लग रहा है, इसके spacing को थोड़ा कम करेंगे, और इसके size को थोड़ा बढ़ा कर देंगे, center में डालेंगे, अब इसका color change करके white कर देंगे, alt 1 press करेंगे, इसको samosa के पीछे लेके जाएंगे, अब ctrl c करके v दबा देंगे, यह हमारे पास copy हो जाएगा, यही, अब effect में जान है, order now, यह वाला हम use करेंगे, इसका color हमें change कर लेना है, इसको black कर देते है, delivery man भी लगा सकते है, तो delivery man का graphic हमें यहां मिल गया है, इसको छोटा करके, zoom करके देख लेते हैं, adjust कर देते हैं, अब search करना है, circle brush, और यह हमारी circle brush आ गया है, इस पे हम color change करके, इसका थोड़ा dark, अब यहां पर एक text add करेंगे, इसका spacing कम कर देते हैं, अब इसको यहां उपर add कर लेना है, अब एक और text add करना है हमें, और इसको लिखेंगे, add the rate, जो भी username होंगे, हमारी social media platform के वो, इसका size और सोटा कर सकते हैं, fit करने के लिए, और bold को हटा देते हैं, अगर आप चाहें तो इसमें उपर भी यह जो logo दिया, इसमें भी हम कुछ text add कर सकते हैं, इसका color change करके हम dark prime कर देते हैं, आप चाहें तो इसको duplicate करके इसको भी दुबारा लगा सकते हैं, तो इसी तरीके से आपका यह design बनकर ready हो चुका है, काफी professional लिखाई दे रहा है, आप अपने client को असान से दे सकते हैं, इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए मुझे subscribe कर लिजे और इस वीडियो को like कर दीजे,